हेलो फ्रेंड, स्टडी अड्डा के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज जो है हम ECONOMICS का पार्ट फोर फाइव देखेंगे। इसके अंदर budget के बारे में हम डिस्कस करेंगे। इसके पहले हमने जो डिस्कस डिस्कस किया था वो क्या किया था, हमने इसके पहले जो है budget की हिस्ट्री डिस्कस की थी। मीन्स पास्ट में क्या कैसे हुआ था, सबसे पहले किसने budget प्रस्तुत किया था, कब शाम को पाँच बजे budget प्रस्तुत किया जाता था, कब से ग्यारह बजे हो गया, सबसे ज़्यादा बार किस वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर ने budget प्रस्तुत किया था, हिस्ट्री में ये सब देखा है। इसका लिंक आपको यहाँ पे आई बॉक्स के पास मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आज जो हम देखेंगे budget में दो चीज होता है, एक तो कहाँ से पैसा आता है और कहाँ खर्च किया जाता है, उसके बारे में नॉलेज लेंगे। केवल इतना ही नॉलेज लेंगे कि पैसा कहाँ से आता, कहाँ पे खर्च किया जाता है। फिर जो पैसा जहां से आता उसके बारे में डीप नॉलेज अगले पार्ट में लेंगे। तो इस पार्ट में केवल यही है कि पैसा कहाँ से आता है, कहाँ जाता है, और अगला पार्ट जस्ट दो से तीन घंटे के अंदर ही हम अपलोड कर देंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के जस्ट बगल में आपको एक बेल मिलेगी, उस बेल पे क्लिक कर दें। और हाँ, प्लेलिस्ट में जाना मत भूलें। प्लेलिस्ट में बहुत सारी ऐसी वीडियो हैं जो आपके काम के हो सकती हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। तो चलिए देखते हैं। देखिए, पहले बात क्या होती है, budget होता क्या है। तो budget के अंदर जो आपकी गवर्नमेंट है, जो आपकी सरकार है, वो बताती है कि हम कहाँ कहाँ खर्च करने वाले हैं, किस किस सेक्टर में पैसा को खर्च करने वाले हैं। लेकिन वो पैसा जो खर्च करने वाली है उसके पहले वो बताती है कि वो पैसा आपका कहाँ कहाँ से आने वाला है। मतलब गवर्नमेंट जो है budget के अंदर गवर्नमेंट के फाइनेंस मिनिस्टर बताते हैं कि किस किस सेक्टर में कितना पैसा हम खर्च करेंगे, expenditure कितना करेंगे। लेकिन उसके पहले ये बताते हैं वो पैसा हमारा कहाँ से आएगा, उस पैसे का हमारा जो income कहाँ से होगा। तो बेसिकली income और expenditure को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। दोनों पार्ट को इस वीडियो में समझेंगे और उन दोनों पार्ट के अंदर का जिसमें tax वैक्स सब आता है वो अगले पार्ट में समझेंगे। तो देखिए, गवर्नमेंट का income, तो गवर्नमेंट कभी भी इसको income नहीं कहती, पहली बात। इसको क्या कहती है, receipts. Receipts क्यों कहती है? क्योंकि ये income नहीं है, ये बस ये बताती है कि पैसा कहां से आ रहा है। हो सकता है किसी से उधार ली हो, या हो सकता हो गवर्नमेंट को कहीं से फायदा हो रहा है या गवर्नमेंट को टैक्स मिल रहा हो, कुछ भी हो सकता है। तो ये income नहीं होगा, हरदम जब भी इसकी बात करेंगे क्या होगा, ये रिसिप्ट होगा। तो अब देखते हैं, रिसिप्ट को गवर्नमेंट ने दो भाग में तोड़ दिया। पहला जो है रिवेन्यू रिसिप्ट्स और दूसरा जो है, पहले हम रिवेन्यू रिसिप्ट्स के बारे में जान लेते हैं। रिवेन्यू रिसिप्ट्स क्या होता है? देखिए, जिस चीज में गवर्नमेंट को फायदा हो उसको रिवेन्यू रिसिप्ट कहते हैं। जैसे ये वन वे ट्रांजैक्शन होता है, जैसे टैक्स। अब टैक्स जो है वो आपको मिलता है, वहां की जनता, उस देश की जनता सरकार को टैक्स देती है, तो ये आपका एकदम क्लियर फायदा है कि जनता जो है सरकार को टैक्स देगी। तो रिवेन्यू रिसिप्ट को जो है हम वन वे ट्रांजैक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? वन वे ट्रांजैक्शन। क्यों? क्योंकि जनता सरकार को टैक्स देती है, टैक्स के बदले में कुछ इंटरेस्ट नहीं लेती है या कुछ और नहीं लेती है, तो ये क्लियर फायदा है, तो इसको रिवेन्यू रिसिप्ट कहेंगे। दूसरा क्या हो जाता है, पीएसयू। पीएसयू के अंदर जो प्रॉफिट है, पीएसयू प्रॉफिट, पीएसयू में जो गवर्नमेंट का पब्लिक सेक्टर होता है, जैसे एनटीपीसी, भेल हो गया, उनसे जो प्रॉफिट मिलता है सरकार को वो क्लियर प्रॉफिट है और वो सीधे सरकार को मिलता है, इसके बदले में सरकार को कुछ देना नहीं पड़ता है। तो ये भी वन वे ट्रांसफर हो रहा है और ये भी रिवेन्यू रिसिप्ट के अंदर आएगा। थर्ड चीज क्या हो गई, लोन। आप सरकार अगर किसी को लोन देती है, देखिए बैंक किसी को लोन देती है तो उस पर इंटरेस्ट लेती है, तो उस लोन से जो इंटरेस्ट मिलता है वो भी सरकार को डायरेक्ट फायदा होता है और ये भी वन वे ट्रांसफर है। तो रिवेन्यू रिसिप्ट के अंदर हम कैसी चीजें लेते हैं? रिवेन्यू रिसिप्ट के अंदर हम ऐसी चीजें लेते हैं जिससे सरकार को डायरेक्ट income हो रहा है, उसके लिए सरकार को कुछ देना नहीं पड़ रहा है, और ये वन वे ट्रांसफर है। और इसका एग्जाम्पल हो गया आपका tax, PSU profit and loan interest. इनके बारे में डिटेल में अगले पार्ट में। अब देखते हैं दूसरी तरह से कैसे पैसा आ सकता है। एक तो पैसा आने का तरीका है रेवेन्यू रिसिप्ट के द्वारा, दूसरे तरीके से पैसा आना आता है कैपिटल रिसिप्ट। देखिए अब कैपिटल रिसिप्ट क्या होता है, जैसे आपके पास कोई जमीन है, अब ये जो जमीन है आपके पास, इसको आप बेच दीजिए, आपके पास पैसा आ जाएगा। आप किसी से लोन ले लीजिए, फिर भी आपके पास पैसा आ जाएगा। तो कैपिटल रिसिप्ट के अंदर हम जो है अपना जो हमारे पास एसेट होता है, एसेट मीन्स जो जैसे जो जमीन है या लोन है उसके थ्रू लेते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है आपका, देखिए आप लोन लेंगे किसी से तो आपके ऊपर क्या उधार बढ़ेगा, बोझ आएगा, मतलब लाइबिलिटी, लाइबिलिटी या उसको ऑब्लिगेशन भी कहते हैं, ये जो है आपका क्या होता है, बढ़ जाता है।
कैपिटल रिसिप्ट के अंदर जो है आपका लाइबिलिटी या ऑब्लिगेशन जो है बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि जब आप किसी से लोन लेंगे तो आपके ऊपर उधार आएगा, बोझ आएगा, तो जिससे आपके ऊपर लाइबिलिटी या ऑब्लिगेशन बढ़ सकता है। सेकेंड बात हमने क्या कही थी? सेकेंड बात हमने की थी लोन की, तो लोन हो गया। <coughs> थर्ड बात एसेट। एसेट क्या होता है? जैसे आपके पास जमीन है, ये आपका एक एसेट हो गया, या आपका किसी पीएसयू के अंदर शेयर है, किसी PSU company, public sector company के अंदर शेयर है, तो ये भी आपका एसेट हो गया। अब आपको पैसे की जरूरत होगी तो आप क्या करेंगे? जमीन बेच देंगे। पीएसयू के अंदर अगर आपके पास 60% शेयर है तो आप 9% शेयर बेच दीजिए, आपके पास बचा कितना? 51% शेयर। अब भी आप उस पब्लिक सेक्टर कंपनी के मालिक हैं, अब भी आप गवर्नमेंट की ही वो कंपनी है, लेकिन 9% शेयर बेचने से आपके पास कुछ पैसा आ जाएगा, तो ये आपके कैपिटल रिसिप्ट में आ जाएगा। तो असेट क्या हो गया? जो भी जिसको कहते हैं ऐसी संपत्ति जो चलन में ना हो, जैसे पैसा चलता है और जमीन हो गई आपकी स्थिर संपत्ति, तो असेट, असेट के अंदर जो है स्थिर संपत्ति आपकी आ जाएगी। देखिए कैपिटल रिसिप्ट की एक और फायदा है, इसके अंदर टू वे ट्रांजैक्शन होता है। रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर क्या है? वन वे ट्रांजैक्शन है, लेकिन कैपिटल रिसिप्ट के अंदर आपका जो है टू वे ट्रांजैक्शन होता है। टू वे ट्रांजैक्शन कैसे होता है? देखिए आप किसी से लोन लिए, आपने वर्ल्ड बैंक से लोन लिया, तो वर्ल्ड बैंक ने आपको डब्ल्यू बी यहां पे लिख देते हैं, वर्ल्ड बैंक ने आपको लोन दिया, इसके बदले में आपको, आप वर्ल्ड बैंक को इंटरेस्ट भी तो दे रहे हैं, लोन तो लौटाओगे ही लौटाओगे, पहले इंटरेस्ट तो दोगे, तो डबल लाइबिलिटी आ जा रही है कि आपको इंटरेस्ट भी देना है और लोन भी देना है, तो लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है, लेकिन पैसे का ट्रांसफर दोनों ओर से हो रहा है। इधर वर्ल्ड बैंक आपको पैसा दे भी रहा है, उधर से इंटरेस्ट ले भी रहा है, तो इसको टू वे ट्रांजैक्शन कहते हैं। अब बात करते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। देखिए डिसइन्वेस्टमेंट के बारे में हमने अभी आपको यही समझाया, यही है कि किसी कंपनी में आपका शेयर है, किसी कंपनी के अंदर आपका शेयर है, मान लीजिए 70%, आपको पैसे की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो आप 90% शेयर बेच दीजिए, कितना बचा? 51% बचा। अब भी इस कंपनी के आप मालिक हैं, लेकिन जब आप 90% शेयर बेचते हैं तो आपको पैसा मिल जाता है, आपकी income हो जाती है। तो ये था आपको गवर्नमेंट जो है आपके पैसा कहाँ से लाती है। गवर्नमेंट बेसिकली दो तरीके से पैसा लाती है, एक रिवेन्यू रिसिप्ट के थ्रू और दूसरा कैपिटल रिसिप्ट के थ्रू। क्वेश्चन पूछता है रिवेन्यू रिसिप्ट में वन वे ट्रांसफर होता है और कैपिटल रिसिप्ट में टू वे ट्रांसफर होता है। रिवेन्यू रिसिप्ट के अंदर टैक्स, पीएसयू के प्रॉफिट और लोन से जो हमें इंटरेस्ट मिलता है वो आ जाता है।
मतलब कि जिससे डायरेक्ट पैसा मिल जाए, सरकार को उसका इंटरेस्ट न देना पड़े या सरकार की लाइबिलिटी न बढ़े उस पर या असिस्ट घटे ना। तो टैक्स, पीएसयू और लोन से जो इंटरेस्ट मिलता है। देखिए, अब अगर सरकार ने किसी को लोन दिया है, अगर वो लोन भर दे तो लोन अगर वो भर देगा तो इंटरेस्ट मिलना क्या हो जाएगा, आपका बंद हो जाएगा। तो जब लोन से इंटरेस्ट लेना बंद हो जाएगा तो आपका असिस्ट क्या होगा, घट जाएगा। असिस्ट में ऐसी संपत्ति होती है जहां से पैसा आता रहे, जैसे आपका जमीन हो गया, कोई आपसे लोन लिया है तो उसका इंटरेस्ट आपको मिलता रह रहा है तो उससे पैसा आता रहा है, जमीन से आपका पैसा आता आ, आते जा रहा है। किसी कंपनी में आपका शेयर है तो उससे प्रॉफिट जो होता है हर महीने उसका आपको शेयर मिलता रहता है, लेकिन अगर आप वही कंपनी का शेयर बेच देते हैं तो आप एक तरह से अपना असेस्ट बेच दिए हैं, ठीक है। तो ये दोनों डिफरेंस अलग अलग आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि सरकार का income दो तरह से बेसिकली होता है, एक रिवेन्यू रिसिप्ट से, दूसरा कैपिटल रिसिप्ट से। अब रिवेन्यू रिसिप्ट के अंदर tax, PSU, profit, loan, interest and capital receipt के अंदर लाइबिलिटी, लोन एंड असेस्ट, इनके बारे में डिटेल जानकारी अगले पार्ट में लेंगे। अब देखते हैं सरकार खर्च कहाँ पे करती है। तो expenditure, सरकार कहाँ पे और कैसे खर्च करती है। सरकार का खर्च करने का तरीका भी दो ही तरह से है। पहला रेवेन्यू expenditure, जैसे पिछले पार्ट में हमने पढ़ा था कि रेवेन्यू income जो है, रेवेन्यू ये रिसिप्ट income नहीं कहते हैं, वो वन वे ट्रांजैक्शन होता है। उसी तरह से रेवेन्यू expenditure भी वन वे ट्रांजैक्शन होता है। अब वन वे ट्रांजैक्शन कैसे हो गया? जैसे सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के जो भी एम्प्लॉय हैं, सरकारी कर्मचारी हैं, उनको सैलरी देती है। सरकार को इससे कोई फायदा नहीं होता है, वो केवल सैलरी देती है, केवल पैसा खर्च करती है। तो ये क्या हो गया, वन वे ट्रांजैक्शन, और ये रिवेन्यू expenditure के अंदर आ जाएगा। सेकंड चीज डिफेंस, सरकार ने मिसाइल खरीदा, सरकार ने शिप बनाया, सरकार ने फाइटर प्लेन खरीदा, इसका कुछ भी फायदा है सरकार को? सरकार ने केवल पैसा दिया और खरीदा, ये सिक्योरिटी के लिए खरीदा, इसका कुछ अलग से फायदा नहीं। जैसे आप एक दुकान खोलते हैं तो दुकान से पर मंथ आपको कुछ प्रॉफिट होता है, ऐसा जिसमें प्रॉफिट ना हो वो रिवेन्यू expenditure होता है। जैसे सैलरी आपने दे दिया, आपको कोई प्रॉफिट नहीं। डिफेंस की चीजें आपने खरीदी, आपको कोई प्रॉफिट नहीं हुआ। थर्ड, सब्सिडी। एक दुकानदार है जो सामान बेचता है दस रुपए का, आपने उससे कहा कि जो अल्पसंख्यक हैं, जो गरीब हैं, उनको सामान दो आप तुम दो रुपए का, और आठ रुपए का सामान आठ रुपए तुम हमसे लो। दुकानदार का पूरा हो गया, अल्पसंख्यक या गरीब को दो रुपए का वो सामान मिलने लगा। लेकिन जो ये आठ रुपए सरकार की जेब से जा रहा है, उसको सरकार को कोई फायदा नहीं, वो पैसा जा ही रहा है, वन वे ट्रांजैक्शन हो रहा है, केवल जा रहा है, इसका कोई प्रॉफिट नहीं मिल रहा है, तो ये भी रिवेन्यू expenditure के अंदर ही आएगा।
इंटरेस्ट पेमेंट, देखिए जब आप बैंक में जो पैसा जमा करते हैं उसका आपको कुछ इंटरेस्ट मिलता है। उसी तरह सरकारी बॉन्ड जब आप खरीदते हैं तो उसका भी आपको कुछ फायदा मिलता है चार से पांच साल बाद। तो जो ये इंटरेस्ट पेमेंट होता है ये भी वन वे ट्रांजैक्शन के अंदर आता है और रिवेन्यू expenditure के अंदर आएगा, क्योंकि सरकार को इससे कोई फायदा नहीं है। अब देखते हैं कैपिटल expenditure. देखिए income रिसिप्ट के अंदर हमने क्या पढ़ा था, revenue receipt and capital receipt. उसी तरह expenditure के अंदर भी revenue expenditure and capital expenditure. Capital expenditure के अंदर क्या होता है, देखिए जब सरकार कोई ऐसी चीज खरीदे जिससे उसकी लायबिलिटी ऑब्लिगेशन कम हो जाए, जैसे कहीं लोन लिया है, लोन को इंटरेस्ट सहित पूरा चुकता कर दिया, अब उसके ऊपर से बोझ हट गया तो उसकी लायबिलिटी ऑब्लिगेशन जो है क्या हो गई, कम हो गई। तो ये क्या पैसा सरकार ने खर्च किया और इसकी जो लायबिलिटी है या ऑब्लिगेशन है क्या हो गया, खत्म हो गया या कम हो गया। तो जिस तरह से ये ये भी उसी तरह से expenditure में टू वे ट्रांसफर है, दोनों तरफ से इसमें पैसा चलता है। सेकेंड चीज एसेट, आप किसी कंपनी के अंदर शेयर खरीद लीजिए, आपने तो पैसा एक्सपेंड किया है, आपने पैसा खर्च किया है, आपने expenditure किया है, लेकिन शेयर खरीदने से आपको क्या है, आपने इधर से पैसा दिया और इधर से उस कंपनी के शेयर से हर महीने आपको कुछ न कुछ प्रॉफिट होता रहेगा। अब जब प्रॉफिट हो रहा है तो पैसा दोनों तरफ से चल रहा है, लेकिन आपने पैसा खर्च भी किया और आपने कुछ प्रॉफिट लिया भी। तो जब आप कोई कंपनी में शेयर खरीद रहे हैं, कहीं जमीन खरीद रहे हैं, तो आपका क्या एसेट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। बेसिकली कैपिटल रिसिप्ट में क्या होता है, लायबिलिटी या ऑब्लिगेशन जो है बढ़ता है, एसेट घटता है। लेकिन कैपिटल expenditure में लायबिलिटी या ऑब्लिगेशन घटती है और जो हमारा एसेट है वो क्या होता है, बढ़ता है। थर्ड चीज आता है आपका पीएसयू। पीएसयू के अंदर कोई शेयर, इसके बारे में जिक्र हो चुका है। लोन, आपने लोन दिया किसी को, आपने किसानों को लोन दिया, उसके पहले बदले में आपने एक परसेंट ब्याज लेना शुरू कर दिया, लेकिन आप ब्याज तो ले रहे हैं, एक परसेंट का आप ब्याज तो ले रहे हैं, तो आपको तो प्रॉफिट हो रहा है, आपको लोन भी बाद में पूरा मिल जाएगा अगर सरकार माफ ना करे तो, और एक परसेंट के ब्याज का प्रॉफिट भी मिलेगा। तो ये टू वे ट्रांसफर हुआ, इसलिए कैपिटल expenditure हुआ। तो ये एक चीज और देखिए, जैसे आपने रोड बनवा दिया, आपने कहीं रोड बना दिया, तो रोड जब बनवाया तो वहां पे लोग आने जाने लगे, उस गांव से लोग कनेक्ट हो गए, आपका इकोनॉमी ग्रोथ होने लगी, वहां पे कंपनी खुल गई, लोग आ जा रहे हैं तो परिवहन में पैसा खर्च कर रहे हैं, उसका फायदा आपको मिल रहा है। लोग ग्रो करेंगे, लोग ग्रो करेंगे तो आपकी जीडीपी बढ़ेगी। तो क्या दोनों तरफ से पैसे का ट्रांसफर हो रहा है? तो जो रोड बनवाते हैं वो भी कैपिटल expenditure के अंदर आता है। रेवेन्यू expenditure के अंदर ऐसा ही चीज आता है जिससे कोई फायदा ना हो सरकार को, केवल सरकार को पैसा देना पड़े। Salary, defence, subsidy, interest payment. अब देखिए डिफेंस के अंदर अगर कोई जो है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होती है, इसमें बहुत बड़ा मुद्दा है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का, तो उससे क्या होगा, इंडिया के अंदर जॉब जनरेट होगी, तो ये कैपिटल expenditure के अंदर आ जाएगा। लेकिन अगर आप किसी से डायरेक्ट मिसाइल खरीद लेते हैं और अपने देश में नहीं बनाते हैं तो आपका ये रेवेन्यू expenditure के अंदर आएगा। तो I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया हो। अब इसके बाद जो है हम देखेंगे कि रेवेन्यू रिसिप्ट, कैपिटल रिसिप्ट और रेवेन्यू expenditure और कैपिटल expenditure के अंदर क्या-क्या चीजें आती है। जैसे रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर आपका टैक्स, अब टैक्स कितने तरह के होते हैं उनके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। इसी तरह कैपिटल रिसिप्ट के बारे में भी पूरी जानकारी लेंगे, तो वो आपको नेक्स्ट पार्ट में मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you दोस्तों।